हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, विश्व भूगोल शुरू करने से पहले आप लोग लाइक करें, शेयर करें और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग सब्सक्राइब करें। आज भौतिक भूगोल पर चर्चा करेंगे, पृथ्वी के उत्पत्ति और जैसा कि एक कहावत है कि पहले मुर्गी आया या अंडा, आज उस कहावत को एकदम यथार्थ रूप में सामने आएगा। मानव की उत्पत्ति कैसे हुई, पशु पक्षी की उत्पत्ति कैसे हुई, पहले किसकी उत्पत्ति हुई, जल में हुआ कि स्थल पे हुआ, इन सभी तमाम प्रकार के जो प्रश्न हैं उसकी समस्याओं का समाधान आज के lecture में होगा। तो शुरू करते हैं। भौतिक भूगोल में अगर एक आधार पर देखा जाए तो स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल और जीवमंडल को पढ़ा जाता है। आकृति के रूप में भू आकृति विज्ञान, समुद्र विज्ञान, जलवायु विज्ञान और जीवमंडल के रूप में विभाजित किया जाता है। जलवायु विज्ञान में दो बातें महत्वपूर्ण हो जाती हैं। पहली बातें तो मौसम और दूसरी पॉइंट है जलवायु। अब दोनों एक ही आधार पर पढ़े जाते हैं तो दोनों में अंतर क्या है? मौसम बदलता रहता है। आपने गाना सुना होगा, मौसम की तरह तुम भी तो बदल तो न जाओगे, ऐसे ही एक किसी लड़की लड़के ने गाया था। तो मौसम बदलता रहता है और मौसम का ही रूप है कि जलवायु पे प्रभाव पड़ता है। तो इसका परिभाषा क्या है? अगर अल्प अवधि में, जैसे एक दिन, दो दिन, दस दिन या एक माह, यदि अल्प अवधि में अल्प अवधि में जलवायु परिवर्तन यानी मौसम यानी वायुमंडल में अल्प अवधि में परिवर्तन को मौसम के तहत समझा जाता है। जैसे आप लोग रेडियो पे या किसी टीवी चैनल पे या आजकल तो मोबाइल के स्क्रीन पे भी रहता है कि आज का मौसम, क्या लिखा होता है, आज का मौसम।
तो मतलब ये अल्प अवधि का जो व्यवस्थाएँ हैं उसे मौसम के अंतर्गत देखा जाता है और यही जब दीर्घकालिक परिणाम होते हैं तब उसे जलवायु परिवर्तन में जाना जाता है। जैसे जलवायु परिवर्तन के रूप में ग्लोबल वार्मिंग, इस समय ग्लोबल वार्मिंग चरम पे है और इसको कंट्रोल करने के लिए कई सम्मेलन, कई प्रकार की व्यवस्थाएँ की जा रही हैं। तो ये एक दिन का परिणाम नहीं है, ये दीर्घकालिक परिणाम होता है। सत्रहवीं से अठारहवीं शताब्दी शताब्दी में, सत्रहवीं शताब्दी में जब इंग्लैंड की क्रांति हुआ तो वहीं से डेवलपमेंट का आधार शुरू हुआ और आधुनिक औद्योगिकरण का विकास हुआ और उसका प्रभाव इतना ज़्यादा हुआ, लगभग 200-150 सालों का इतना ज़्यादा प्रभाव हुआ कि जलवायु परिवर्तन अपने चरम पे पहुंच गया और आज के समय में CO2, CFC, ozone आदि कई ऐसे गैसें हैं, ओजोन का क्षरण होना और ग्लोबल वार्मिंग का बढ़ना, ये सब जलवायु परिवर्तन के परिणाम हैं जो कभी न कभी मौसम के बदलाव का आधार रहे होंगे। और वो जब दीर्घकालिक होते चले गए, मौसम बदलता रहा, बदलता रहा और एक समय में जा कर के जलवायु को प्रभावित कर दिया। कहने का तात्पर्य है कि मौसम को समझने के लिए एक दिन, दो दिन, दस दिन या एक माह पर्याप्त होता है और जलवायु को समझने के लिए वो दीर्घकालिक परिणाम होता है और उससे समझने के लिए दीर्घकालिक रूप में पढ़ना आवश्यक होता है। तो जब हम जलवायु विज्ञान पढ़ेंगे तो उसमें हम इन व्यवस्थाओं को देखेंगे। वैसे इकोलॉजी इन्वायरमेंट जब मैं पढ़ाऊँगा तो इकोलॉजी इन्वायरमेंट के अंतर्गत इन सब चैप्टर को बहुत अच्छे से कवर किया जाएगा। तो अभी हम उठाते हैं स्थल मंडल। स्थल मंडल उठाते हैं और उसमें हम देखते हैं कि किस प्रकार का विकास हुआ पृथ्वी का और किस प्रकार का विकास हुआ मानव का, किस प्रकार का विकास हुआ जीव जंतु का, और जो कि आज इतिहास बन चुके हैं जैसे डायनासोर और ऐसे कई हैवी हैवी बड़े बड़े जानवर जो आज के विलुप्त प्राय हो चुके हैं, उनका कारण क्या था। इसको समझने के लिए हमें पृथ्वी की उत्पत्ति भूगर्भिक इतिहास के कुछ एरा हैं। माना जाता है कि जो पृथ्वी है, पृथ्वी की उम्र चार अरब वर्ष हो चुका है। चट्टानों का चट्टानों का अध्ययन करने से पता चला है कि पृथ्वी की आयु 3.9 अरब वर्ष पहले इसकी उत्पत्ति हुई थी। अलग-अलग विद्वानों का, अलग-अलग भूगोलवेत्ताओं का अपना मानना है, लेकिन कुछ लोगों ने यथार्थ रूप में चट्टान के माध्यम से जो जानकारी प्राप्त हुई है उसे ही सत्य माना गया है। तो इसी के रूप में इसे हम एरा या महाकल्प के रूप में विभाजित कर दिए हैं, जो शुरुआत से लेकर के चार अरब वर्ष से और वर्तमान तक का। अब इसे आपको ऐसे हायरार्की में याद करना है, जैसे आर्कियोजोइक एरा, प्रीटो, प्रीटी, प्री, प्रोटीरोजोइक, प्रोटीरोजोइक, आर्कियोजोइक। चार अरब वर्ष पूर्व से शुरू होकर के 2.5 अरब वर्ष पूर्व तक आर्कियोजोइक को माना जाता है और इसके बाद में शुरू होता है 2.5 अरब वर्ष पूर्व में प्रोटीरोजोइक। ये चलता है 59 करोड़ वर्ष पूर्व तक। लेकिन इन दोनों की स्थिति ऐसी रही है, इसमें पृथ्वी का विकास होना, थोड़ी बहुत हलचलें तो शुरू हो गई थी, लेकिन इसका मतलब केवल इतना था कि वीरान वीरान वीरान। केवल पृथ्वी पर कुछ हलचल इस तरह का हुआ था। इसे बोला जाता है प्री कैम्ब्रियन काल। इन दोनों को मिला करके प्री कैम्ब्रियन काल, प्री कैम्ब्रियन काल आर्कियोजोइक और प्रोटीरोजोइक को संयुक्त रूप से समझा जाता है और कहा भी जाता है। इनके समय में पृथ्वी पर विकास की जो अवधारणाएं हैं शुरू हो गई थीं, जैसे कैस्पियन सागर, कैस्पियन सागर सुपीरियर झील को समझिए, सुपीरियर झील ये आपका यूएसए में है वर्तमान में। भारत में धारवाड़ की चट्टानें, छोटा नागपुर, अरावली, भारत की जो अरावली पर्वत है, अरावली, ये सब प्री कैम्ब्रियन काल में प्रारंभ हुई। और ध्यान रहे, आर्कियोजोइक और प्रोटीरोजोइक यानी कि प्री कैम्ब्रियन काल के जो चट्टान हैं उनमें जीवाश्म नहीं पाए जाते। तो क्या पाया जाता है? ये सभी चट्टानें आग्नेय प्रकार की हैं। दोस्तों, अभी मैं इमेज नहीं दिखा पाता हूं। अभी बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो हमें दिखाना चाहिए, जब तक मैं डिजिटल बोर्ड नहीं लगा लेता मैं नहीं दे पाऊँगा। इसमें आप लोगों का सहयोग बहुत आवश्यक है। आप लोगों के प्यार, आप लोगों के सहयोग से हम मोनेटाइज होने के तरफ बढ़ रहे हैं। आपका सहयोग आवश्यक है जिससे हम जल्दी से जल्दी डिजिटल बोर्ड लगा सकें और, और व्यवस्थित क्लासेस आप लोगों को दे सकें। तो आपका सहयोग मुझे चाहिए। आग्नेय प्रकार की जो चट्टानें हैं और इसमें ग्रेनाइट, नीस, ऐसे चट्टानें की बहुतायत पाया जाता है। भारत के धारवाड़ चट्टान में खनिज पाए जाते हैं, लोहा पाया जाता है। एक बात और आप ध्यान रखिएगा, जो संपूर्ण पृथ्वी पर सर्वाधिक लोहा पाया जाता है, लेकिन अगर आप देखेंगे क्रस्ट पे यानी भूपर्पटी पे तो सर्वाधिक ऑक्सीजन पाया जाता है, ऑक्सीजन पाया जाता है। और संपूर्ण पृथ्वी पर पहले लोहा पाया जाता है लगभग इकतीस परसेंट और फिर ऑक्सीजन पाया जाता है। लेकिन भूपर्पटी पे पहले ऑक्सीजन पाया जाता है, फिर सिलिका पाई जाती है। तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। आग्नेय प्रकार की जो चट्टानें हैं ये प्री कैम्ब्रियन काल में इसकी विशेषता है। इस हलचल जो ये बना, सुपीरियर झील हुआ, धारवाड़, छोटा नागपुर, अरावली, इसे बोला जाता है चर्नियन हलचल। चर्नियन हलचल के नाम से जाना जाता है, यानी प्री कैम्ब्रियन काल में हुआ हलचल को चर्नियन हलचल के नाम से जाना जाता है। एक बार उत्तर प्रदेश पीसीएस में और उन्नीस सौ अट्ठानबे की चौरानबे में यूपीएससी आईएएस के एग्जाम में पूछा गया था कि अरावली पर्वत की उत्पत्ति प्री कैम्ब्रियन काल में हुआ, उसे किस हलचल के नाम से जाना जाता है।
तो चर्नियन हलचल के नाम से जाना जाता है। जबकि अरावली किस पर्वत का उत्पत्ति कब हुआ, ये कम से कम कुछ नहीं तो दसियों बार उत्तर प्रदेश पीसीएस और अदर स्टेट पीसीएस साथ ही यूपीएससी में पूछा जा चुका है। तो ये आपको याद रखने की आवश्यकता है। इसके बाद में तीसरा पॉइंट है, अब देखिए जो पहला और दूसरा है इसको आप प्री कैम्ब्रियन काल, चर्नियन हलचल और सुपीरियर झील, धारवाड़, छोटा नागपुर, अरावली, इसकी उत्पत्ति के आधार पर समझ सकते हैं। इसमें उत्पत्ति चट्टानें आग्नेय प्रकार की हैं, इसमें जीवाश्म नहीं पाए जाते, याद रखिएगा, जीवाश्म नहीं पाए जाते। अच्छा, जीवाश्म नहीं पाए जाने पर क्या नहीं पाया जाएगा? क्योंकि अगर जीवाश्म नहीं पाए जाते तो ईंधन नहीं पाया जाएगा। अगर जीवाश्म पाए जाते तो ऐसी स्थिति में क्या होता कि जीवाश्म मिलता? जब तक पेड़ पौधों का विकास नहीं होता, जब तक मानव का विकास नहीं होता, सॉरी जीव का विकास नहीं होता, मानव तो बाद में आएंगे, जीव का विकास नहीं होता, तब तक जीवाश्म नहीं पाए जाएंगे। जब किसी चट्टान में किसी प्रकार की उत्पत्ति में पेड़ दब जाते हैं और इनके ऊपर लेयर पर लेयर मिट्टी जम जाती है, तब ये जीवाश्म का रूप लेते हैं, जीव जीवाश्म का रूप लेते हैं और इसका विकास प्री कैम्ब्रियन काल में नहीं हुआ। और जब नहीं हुआ तो जीवाश्म पाए जाने का किसी प्रकार का कोई पॉइंट नहीं बनता है। तो इतना आप समझिएगा। इसके बाद में है तीसरा पॉइंट है पेलियोजोइक। <coughs> सॉरी, पेलियोजोइक 59 करोड़ वर्ष पूर्व प्रारंभ हुआ और इसे प्रथम युग के नाम से जाना जाता है। अब यहां से आपको ध्यान देने की जरूरत है। प्री कैम्ब्रियन में जितना पॉइंट बहुत आवश्यक था मैंने बता दिया आपको। आगे जो बताने वाला हूं वो भी बहुत महत्वपूर्ण ही है। यानी अब प्रथम युग, द्वितीय युग, तृतीय युग और चतुर्थक युग के रूप में आपको समझना है कि आर्कियोजोइक और प्रोटीरोजोइक के बाद में पेलियोजोइक आता है और पेलियोजोइक को प्रथम युग के नाम से जाना जाता है। यहां से युग प्रारंभ हो जाता है। जैसे आपने पौराणिक कथाओं में पढ़ा होगा, द्वापर, त्रेता, सतयुग, कलयुग, तो उस युग को ले लीजिए और द्वापर, त्रेता इसको हटा करके प्रथम, द्वितीय, तृतीय कर दीजिए। यही एज इट इज वैज्ञानिक प्रवृत्ति को पौराणिक ग्रंथों में अलग अलग प्रकार के युगों के रूप में शामिल कर दिया गया है। अब कहा गया है कि कलयुग चल रहा है, कल की भगवान काले घोड़े पे कि सफ़ेद घोड़े पे बैठ करके आएंगे और पता नहीं क्या करेंगे। तो आए थे, ये जो कोरोना होता है ना, कोविड, कोविड नाइन्टीन ये कल्कि महाराज के दूत आ चुके हैं, एक नमूना देकर जा गए हैं, ऐसे आते रहेंगे वो लोग, जलवायु से खिलवाड़ करते रहें, ऐसे आते रहेंगे। तो पेलियोजोइक 59 करोड़ वर्ष पूर्व, और ये कब तक चलता है? ये 24.8 करोड़ वर्ष पूर्व तक चलता है। उसके बाद आता है मीसोजोइक। मीसोजोइक को द्वितीय युग माना जाता है, द्वितीय युग। और फिर पांचवें पॉइंट में ये और बी अलग-अलग है, इसमें पाँच और छः नहीं है, पाँच में ए बी है और बी, क्योंकि जो सीनोजोइक है, सीनोजोइक ही महत्वपूर्ण रूप से पृथ्वी के विकास में महत्वपूर्ण स्थान, और कहा जाएगा कि मीसोजोइक का विकसित रूप है। और उसके बाद नियोजोइक वर्तमान परिस्थिति को दर्शाता है, और दोनों मिला करके ये वर्तमान में जारी है। नियोजोइक 20 लाख वर्ष पूर्व शुरू हुआ था, और सीनोजोइक इसे तृतीयक युग और इसे चतुर्थ युग के रूप में समझा जाता है। नियोजोइक ही वर्तमान में चल रहा है। अब ध्यान देने की बात यह है, अभी मैं जो पढ़ाऊंगा वो मैं कल्प पढ़ाऊंगा। अब, अब मैं इसका क्लासिफिकेशन पढ़ाने जा रहा हूं, तो यहां की हायरार्की आपको याद रखनी है, one two three four and five. तो ये जो पांच अलग-अलग आधार हैं, तो वर्तमान में कौन सा महाकल्प चल रहा है? तो नियोजोइक महाकल्प चल रहा है। इसको नॉर्थ टू साउथ के रूप में समझ लीजिएगा। Archaeozoic, Proterozoic, Palaeozoic, Mesozoic, Cenozoic, Neozoic. Neozoic 20 lakh वर्ष पूर्व प्रारंभ हुआ था और अभी तक जारी है, अभी तक जारी है। पुराजीवी महाकल्प या पेलियोजोइक एरा, इसे प्राथमिक युग की संज्ञा दी जाती है और इस कालखंड में समुद्र से जीवों का पदार्पण स्थल पे होने लगा। इसके मतलब, इसका मतलब पहला जीव समुद्र में उत्पन्न हुआ। जो समुद्र में जीवों की उत्पत्ति हुई वो पहले समुद्र में हुआ और समुद्र के बाद में ये स्थलखंड पे आने लगे। ऐसा क्यों हुआ होगा? क्योंकि पहले मान लीजिए पानी है, पानी से नमी से नमी से क्या आया होगा पहले? काई, ऐसे काई लगे होंगे।
और काई से कोई जीव, काई भी एक जीव ही है, काई भी जीव ही है। काई काई से हल्का सा कोई एक पेड़ निकला होगा और ये प्रक्रिया करोड़ों साल चले होंगे। पहले मिट्टी जमा होगा, फिर काई निकलेगा, काई से फिर हल्का सा पेड़ निकला, फिर और आगे चल कर के पेड़ निकले, फिर धीरे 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 पेड़ बना और फिर इससे जीव बने, रेंगने वाले, खेलने वाले, खाने वाले। फिर धीरे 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 स्थल खंड पे फिर मानव आए और फिर वो अपना घर बना करके रहने लगे। ऐसे विकास हुआ होगा और इस विकास करने के लिए काफ़ी साल लग गए। तो इसका क्लासिफिकेशन यानी कि इस कालखंड में, यानी पेलियोजोइक एरा में समुद्र से यानी जलखंड से स्थलखंड पे, स्थलखंड पे जीवों का पदार्पण हुआ। पेलियोजोइक को छह शकों में विभाजित किया जाता है। पेलियोजोइक का हिंदी में कहा जाता है पुराजीवी महाकल्प। महाकल्प की अंग्रेजी एरा होता है। तो इसे छह भागों में विभाजित किया जाता है। आपके एग्जाम में पुराजीवी शायद दे देगा पेलियोजोइक के नाम से, और इसलिए आपको पेलियोजोइक और पुराजीवी दोनों जानना है। छह भागों में जो विभाजित किया गया है तो ये सबसे पुराना है और इस भाग में ये नया है, यानी आपका विकास ऐसे हुआ है, ऐसे आए हैं। तो ध्यान रहे, सबसे पहले पेलियोजोइक में कैम्ब्रियन शक है, कैम्ब्रियन शक और कैम्ब्रियन शक है। देखिए ये महत्वपूर्ण नहीं है जो मैं बता रहा हूं, ये मैंने केवल इसलिए बताया है क्योंकि अभी जब इसके बाद में हम दूसरा एरा उठाएंगे तो ये 24.8 करोड़ वर्ष जो है यहीं से उठाएंगे आगे का, इसलिए मैंने लिख दिया है कि इसका जो क्लासिफिकेशन है वो 59 करोड़ वर्ष पूर्व से लेकर के 24.8 करोड़ वर्ष पूर्व तक पेलियोजोइक के बारे में जानकारी है। और इसका जो विभाजन है, क्लासिफिकेशन ऑफ पेलियोजोइक जो है, ये छह भागों में किया गया है। तो पहला हो गया आपका कैम्ब्रियन शक, दूसरा हो गया आर्डोविशियन शक, तीसरा हो गया सिलुरियन शक, चौथा हो गया डिवोनियन शक और पांचवा हो गया कार्बोनिफेरस और छठा हो गया पर्मियन। याद रहे अभी जब मैं गोंडवाना बताऊंगा ये सब, तो एक कार्बोनिफेरस के बारे में ध्यान रखिएगा। याद रहे Cambrian, Ordovician, Silurian, Devonian, Carboniferous, Permian. तो इसे आप कैसे याद करेंगे? C A S D, इस, इसको सी से लीजिए और इसको के से ले लीजिए और इसको पी से ले लीजिए, तो क्या बनेगा? बना सडक नहीं बना, तो आप इसको ले लीजिए सी से, हम्म, इसको के से ले लीजिए और इसको ले लीजिए सी से। अब देखिए डी, हाँ बन गया। कासडेस्प, कासडेस्प के नाम से K A S D C P के नाम से जानिए। कैम्बियन, आर्डोविशियन, सिलुरियन, डिवोनियन और कार्बोनिफेरस, परमी, परमियन। ये हायरार्की पूछता है। पैलियोजोइक के क्लासिफिकेशन की हायरार्की पूछा जाता है एग्जाम में, इसलिए आपको इस रूप में समझना है। अब पेलियोजोइक का जो विभाजन किया गया था उसमें से अब पहले एक हम उठाते हैं कैम्ब्रियन शक। इसके अंतर्गत क्या क्या हुआ? कैम्ब्रियन शक में वनस्पति और जीवों की उत्पत्ति हुई, यानी पेलियोजोइक में शुरुआती दौर में ही वनस्पति और जीव की उत्पत्ति हुई और इसी समय में अंतिम तक आते आते स्थलखंड पे जीव आ जाएंगे। अवसादी शैल का निर्माण हुआ और जीवाश्म का निर्माण हुआ, यानी कैम्ब्रियन शक में वनस्पति और जीव की उत्पत्ति भी होती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। और अवसादी शैल यानी अवसादी चट्टान और जीवाश्म का निर्माण होता है। और इसी समय में एक संयोजक जीव है पेरीपेट्स। पेरीपेट्स एक संयोजक जीव है, इसे बोला जाता है एनिलिडा और आर्थ्रोपोडा का विकास हुआ। यानी कि पेरीपेट्स के नाम से एक बार प्रश्न आया है यूपीएससी में, और एनिलिडा और आर्थ्रोपोडा के नाम से चार बार आया है। टोटल पांच बार यहां से प्रश्न यूपीएससी में पूछा गया है और पिछले सत्ताईस सालों में।
और यूपीपीएससी में इस पॉइंट से सवाल नहीं आया है, एनिलिडा और आर्थ्रोपोडा का विकास किस काल, किस शक में हुआ, यह प्रश्न कम से कम सात बार आया है। यानी कैम्ब्रियन शक में एनिलिडा और आर्थ्रोपोडा संयोजक का विकास हुआ है। जीवाश्म इसी काल की चट्टानों में पाया गया। भारत का जो विंध्याचल पर्वत है, विंध्याचल पर्वतमाला का निर्माण भी जो है, विकास भी कैम्ब्रियन शक में हुआ। और समुद्र में घासों की उत्पत्ति भी कैम्ब्रियन शक में हुआ। सारगैसो नामक, सारगैसम नामक घास का नाम सुने होंगे आप लोग। सारगैसम नामक घास जो है अटलांटिक महासागर में पाया जाता है। अटलांटिक महासागर आप जानते हैं कि यस आकार का है, तो शांत पेटी में बीच में यहीं पे सारगैसम नामक घास है पाई जाती है। तो जो सारगैसम नामक घास पाई जाती है, इसी प्रकार के समुद्र में घासों की उत्पत्ति भी कैम्ब्रियन शक में हुआ। यानी कि कह सकते हैं कि समुद्र में वनस्पति के अंतर्गत जो उत्पत्ति होता है वो पैलियोजोइक के समय में हुआ और पैलियोजोइक के क्लासिफिकेशन में कैम्ब्रियन शक में हुआ। दूसरा है आर्डोविशियन। आर्डोविशियन के समय में निम्न कोटि की मछलियों से कोर्डेटा का विकास हुआ। कोर्डेटा जो है इसमें एक पुच्छल करके आप देखे होंगे कि कई चार पाँच सात आठ कई पैर वाले जीव आज भी समुद्र में या इसमें समय पाए जाते हैं, छोटे छोटे बारीक बारीक। तो ये उन्हीं के बारे में है। कार्डेटा उन्हीं छोटे छोटे जीव हैं जो कई हाथ पैर वाले हैं, ये निम्न कोटि की मछलियों से इनका विकास हुआ। लेकिन अभी भी स्थलखंड जीव विहीन है, अभी जीव स्थलखंड पे नहीं पहुंचे हैं। हमने जब महाकल्प बताया तो महाकल्प में मैंने बताया कि पैलियोजोइक महाकल्प में समुद्र से स्थलखंड में जीव आ गए, लेकिन जब मैंने पैलियोजोइक की क्लासिफिकेशन किया तो क्लासिफिकेशन में अभी कैम्ब्रियन शक में वनस्पति और जीव की उत्पत्ति तो हुई है, लेकिन आर्डोविशियन में भी स्थलखंड पे जीव नहीं पहुंचे हैं। तो जीव कब पहुंचे हैं?
अब जैसा कि मैंने अभी बताया कि स्थलखंड पे विकास नहीं हुआ तो विकास कब हुआ? तो विकास हुआ यस, यानी सिलुरियन शक में हुआ। सिलुरियन काल में अब जीवों का विकास समुद्र से स्थल पर पदार्पण कर दिए, यानी कि अभी तक किसमें थे? पानी में, ये जीव यहाँ पे थे समुद्र में। अब इधर जो स्थल है, ये जो स्थल है, अब जन जंतु इस पे आने लगे, यानी कि ये कब संभव हो पाया? ये पैलियोजोइक महाकल्प के सिलुरियन काल में हुआ और इसमें रीढ़ वाले जीवों का विकास सबसे ज़्यादा हुआ। मैंने अभी बताया था कॉर्डेटा के बारे में। ये जो कॉर्डेटा है, कॉर्डेटा में हल्के हल्का रीढ़ जैसे चीज़ें इसमें पाई जाने लगी थी, लेकिन शुरुआत तो हुआ था, विकास कहाँ हुआ? सिलुरियन काल में हुआ। और इन्हीं का विकास आगे चल के रीढ़ वाले जीव में विस्तारित हुआ और रीढ़ वाले जीव के विस्तार के कारण इसे रीढ़ वाले जीवों का काल भी कहा जाता है। इसे रीढ़ वाले जीव का काल भी कहा जाता है, यानी सिलुरियन काल को रीढ़ वाले जीवों का काल कहा जाता है। सिलुरियन काल में ही समुद्र से स्थल मंडल पे जीवों का विकास हुआ, यानी उनका पदार्पण हुआ। और इसके समय में जो पर्वत निर्माण प्रक्रिया हुई उसे कैलिडोनियन हलचल के रूप में जाना जाता है। अब आपको ये याद आता होगा, चर्नियन हलचल। तो ये हुआ था प्री कैम्ब्रियन काल। प्री कैम्ब्रियन काल में जब अरावली पर्वत का निर्माण हुआ, धारवाड़ का हुआ, तो उसमें उस हलचल को, प्री कैम्ब्रियन काल के हलचल को चर्नियन हलचल के नाम से जाना जाता है। और जो पैलियोजोइक में सिलुरियन काल में पर्वत निर्माण का हुआ उसे कैलियोडोनियन हलचल के नाम से जाना जाता है। कैलियोडोनियन, कैलिडोनियन हलचल के नाम से जानते हैं। अब कैलिडोनियन हलचल से इसके परिणाम स्वरूप कौन कौन से पर्वत निर्माण हुए? अपलेशियन पर्वत, स्कॉटलैंड पर्वत और स्कैंडिनेविया। अब आपके दिमाग में आता होगा ये सब कठिन कठिन शब्द कहाँ हैं सर? तो अपलेशियन पर्वत है यूएसए में, स्कॉटलैंड पर्वत और स्कैंडिनेविया यूरोप में है, यूरोप में है, तो इसका निर्माण हुआ। उसके बाद में डिबोनियन शक आया। डिबोनियन शक, डिबोनियन शक मछलियों के लिए अनुकूल था और इसीलिए इसे मत्स्य युग के नाम से जाना जाता है। आपको पौराणिक कथाओं में कहा जाता है भगवान विष्णु का, भगवान विष्णु का मत्स्य अवतार, मत्स्य अवतार बताया जाता है, तो वह इसी युग की कहानी के रूप में दर्शाया जाता है। साइंटिफिक रूप से मत्स्य युग कहा जाता है डोवेनियन शक को, और इसमें उभयचर जीवों का उत्पत्ति हुआ। उभयचर जीव, अब ध्यान रहे, पहले समुद्री जीव आए हैं, उसके बाद में उभयचर, ये क्रम भी याद रखिएगा, मैं अभी आगे समझाऊंगा। उभयचर जीवों की उत्पत्ति हुई और प्रथम उभयचर जो थे स्ट्रिगोसीफेलिया, स्ट्रिगोसीफेलिया नामक एक प्रथम उभयचर जीव था जिसका विकास हुआ था, ये याद रखिएगा, स्ट्रिगोसीफेलिया। और जमीन पर जंगलों का जन्म हुआ तथा फर्न जैसी वनस्पतियों का विस्तार हुआ। जंगलों का जन्म हुआ और फर्न जैसी वनस्पतियों का विस्तार हुआ। कार्बोनिफेरस शक, कार्बोनिफेरस शक, इसे उभयचरों का युग कहते हैं। देखिए, उभयचर डर्बोनियन काल में शुरू तो हो गए थे, लेकिन उनका विकास हुआ बहुत ज़्यादा कार्बोनिफेरस शक में, कार्बोनिफेरस काल में, इसीलिए इसे उभयचरों का युग कहा जाता है। और इसी समय में वृक्ष बड़े-बड़े होने लगे थे, इसीलिए बड़े वृक्षों का काल की उपमा भी इसे दी जाती है। सरीसृप की उत्पत्ति भी इसी समय में हुआ और प्रवाल रोधिकाओं का निर्माण भी हुआ। प्रवाल रोधिकाओं का निर्माण, सरीसृप का उत्पत्ति, उभयचरों का युग, बड़े वृक्षों की उपमा, यह कार्बोनिफेरस युग के रूप में जाना जाता है। और भ्रंश में बड़े वृक्षों के दब जाने से जीवाश्मों का निर्माण होता है, साथ ही गोंडवाना क्रम के चट्टानों का निर्माण होता है।
ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा गया है कि गोंडवाना क्रम की जो चट्टानें हैं वो किस काल में विकसित हुई, तो कार्बोनिफेरस काल में विकसित हुई और इसीलिए गोंडवाना क्रम के चट्टानों में व्यापक रूप से कोयला पाया जाता है। कोयला के निक्षेप सबसे ज़्यादा गोंडवाना क्रम के चट्टानों में पाया जाता है। <coughs> ऐसा इसलिए है क्योंकि वृक्ष भ्रंश में दब गए और दबने के बाद में वे कोयला के रूप में सामने आए और इसलिए गोंडवाना क्रम के चट्टानों में कोयला ज़्यादा पाया जाता है। और लास्ट है, यानी पैलियोजोइक का लास्ट पॉइंट है पर्मियन शक। पर्मियन शक इसे हर्सिनियन हलचल के रूप में जाना जाता है और इस हलचल से ब्लैक फॉरेस्ट और वासे वासजेज जैसे भ्रंशोत पर्वतों का निर्माण हुआ। भ्रंशोत पर्वत ब्लैक फॉरेस्ट जर्मनी में है, वासेज भी ईरान में है, जर्मनी में है। ये शायद देख लीजिएगा कि वासेज कहाँ पे है। बाकी भ्रंशोत पर्वत का निर्माण पर्मियन शक में होता है, हर्सिनियन हलचल के रूप में सामने आया। पेलियोजोइक हो चुका है, अब मेसोजोइक। मेसोजोइक का विभाजन जो है तीन भागों में है। मेसोजोइक में मेसोजोइक महाकल्प, मेसोजोइक महाकल्प में जो सरीसृप हैं इनका विकास बहुत तेजी से हुआ और इसीलिए इसे सरीसृपों का युग कहा जाता है। सरीसृपों का युग कहा जाता है और द्वितीयक युग के रूप में इसे जाना जाता है। इसे तीन शकों में विभाजित किया गया है। तीन शकों में विभाजित किया गया है, ट्रियासिक शक, जुरैसिक शक और क्रिटेशियस शक। Triassic, Jurassic, Cretaceous, T Z C, ये आपका मेसोजोइक महाकल्प के रूप में है। मैंने 24.8 करोड़ वर्ष पूर्व पैलियोजोइक समाप्त होता है और वहीं पे मेसोजोइक प्रारंभ हो जाता है और मेसोजोइक 6.5 करोड़ वर्ष पे समाप्त होगा। इसके क्लासिफिकेशन में ट्रियासिक काल के अंतर्गत रेंगने वाले जीवों का काल के रूप में इसे जाना जाता है। अभी तक जीव थे, अब जीव रेंगने वाले हो गए, रेंगेंगे, सांप, गोजर, बिच्छू, पता नहीं क्या क्या, सब जागेंगे उसी में। और इसके अंतिम चरण में टीरोसारो और प्रोटीथीरिया की उत्पत्ति हुई। अब ये क्या है भैया, इन्हें जान लो, ये बहुत अच्छी चीज है। टीरोसारो ये उड़ने वाले सरीसृप हैं जो विकसित रूप से उड़ने लगे थे, और प्रोटीथीरिया ये स्तनधारी जंतु हैं, यानी स्तनधारी छोटे मात्रा पे ही सही, लेकिन स्तनधारियों का विकास सरीसृपों के रूप में प्रारंभ हो गया। यानी सरीसृपों का जो युग प्रारंभ हुआ उसके अंतर्गत ट्रियासिक काल के अंतर्गत टीरोसारो और प्रोटीथीरिया की उत्पत्ति हुई। यानी प्रोटीथीरिया जो है ये स्तनधारी प्राणी है, जीव है, और जीरोसारो जो है ये उड़ने वाले सरीसृप हैं। अब उड़ने वालों में देखिएगा, ऐसे उड़े यहाँ आ गए, यहाँ पे देंगे यहाँ, एक जिसे बाज लंबी छलांग बनाता है, ऐसे पक्षी अभी नहीं उड़ेंगे, ऐसे आगे उड़ेंगे, लेकिन अभी उड़ने लगे फुदुक फुदुक करके, तो इसे टीरोसारो कहा जाता है और प्रोटीथीरिया कहा जाता है। और गोंडवाना भूखंड का विभाजन प्रारंभ हो गया जो जुरेसिक काल तक चलता रहा। अब गोंडवाना का विभाजन का यहाँ कहाँ पे हुआ, फिलहाल आगे मैं जब बिग बैंग सिद्धांत बताऊंगा तो मैं अच्छे से बताऊंगा। फिलहाल अभी आप जान लीजिए, एक पृथ्वी था और पृथ्वी के अंतर्गत एक भूखंड था, और ये भूखंड था स्थल, और ये सब थे पानी, पानी पानी पानी। एक गाना था मैं पानी पानी हो गई, तो ये पानी पानी वाला है। ये पानी पानी जो है इसे बोला गया पैंथालासा, और ये जो भूखंड है इसे बोला गया पेंजिया। अब इस पेंजिया में दो पार्ट थे, एक अंगारा लैंड, उत्तर का अंगारा लैंड और दक्षिण का गोंडवाना लैंड।
तो गोंडवाना लैंड का जो विकास हुआ था, इसके पहले पैलियोजोइक में मैंने कै, जो है कैम्ब्रियन के कार्बोनिफेरस युग बताया था। कार्बोनिफेरस कार्बोनिफेरस युग, कार्बोनिफेरस युग में गोंडवाना लैंड का विकास हुआ, वो यही लैंड है, इसका विकास हुआ। और इसके विकास में अब आगे मीसोजोइक काल के ट्रियासिक काल के अंतर्गत अब इन गोंडवाना लैंड का विभाजन हुआ। अब इनका विभाजन जब हुआ तो कैसे हुआ? अंगारा लैंड का विभाजन आगे होगा, लेकिन अभी गोंडवाना लैंड समझिए। गोंडवाना लैंड का जब विभाजन हुआ तो इसमें से निकला दक्षिण अमेरिका महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप, भारतीय उपमहाद्वीप, यानी भारतीय प्रायद्वीप कह सकते हैं अभी, क्योंकि भारत में प्रायद्वीपीय भाग गोंडवाना लैंड का भाग है और उत्तरी भाग जो हिमालय से टकरा करके बन रहा है उसमें थोड़ा सा अंश अंगारा लैंड का भी है। तो भारतीय प्रायद्वीप और ऑस्ट्रेलिया, मेडागास्कर, ये इनका विकास जो हुआ ये गोंडवाना लैंड के विभाजन से हुआ। तो शुरू तो ट्रियासिक काल में हुआ था भूखंड का विभाजन, इसका विभाजन शुरू ट्रियासिक काल में हुआ और जुरेसिक काल तक चलता रहा, जुरेसिक काल तक चलता रहा। अब अगला पॉइंट है जुरेसिक शक। पैंजिया पैंथलासा सब जानिएगा, आगे मैं बहुत अच्छे से ये सब पढ़ाऊंगा, कुछ नहीं छूटेगा, सब पढ़ाऊंगा। जुरेसिक काल, इसमें पुष्प पादपों का विकास हुआ, यानी आवृत बीजी पौधों का विकास हुआ। पौधे यानी कि जो पुष्पीय पौधा हैं उनका विकास हुआ। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यह डायनासोर का काल था। डायनासोर जो है बढ़ चढ़ करके अपना प्रभुत्व दिखाते थे, जिस क्षेत्र में निकल जाते थे वहाँ के कोसों दूर तक लोगों को खा जाते थे। डायनासोर, डायनासोर का प्रभुत्व था और इसीलिए डायनासोर के काल के रूप में जुरेसिक काल को जाना जाता है।
प्रोटोथीरिया से मार्सुपियल यानी मेटाथीरिया का उत्पत्ति हुआ। अभी मैंने आपको बताया था कि प्रोटोथीरिया जो है, प्रोटीथीरिया, प्रोटोथीरिया, प्रोटीथीरिया, प्रोटीथीरिया मैंने अभी बताया था आपको ट्रियासिक काल में कि यह अल्प मात्रा मतलब छोटे स्तनधारी सरीसृपों का यानी स्तनधारियों का विकास प्रारंभ हो गया था। अब जुरासिक काल में इन्हीं में से निकलते हैं, कौन निकलता है? मार्सुपियल। मार्सुपियल यानी कि मार्सुपियल को आप समझ सकते हैं मेटाथीरिया। अब मेटाथीरिया क्या है? जैसे कंगारू, कंगारू आदि ऐसे जो जानवर थे वो इन्हीं से निकले। और स्तनधारी धीरे धीरे याद रहे कि जो स्तनधारियों का विकास हुआ इसी प्रोटीथीरिया के माध्यम से ही हुआ था, यानी ये स्तनधारी हैं, इनकी उत्पत्ति हुई। और प्रथम उड़ने वाली इस सरीसृप, जो सरीसृप हुए उड़ने वाले भी विकास हुए, लेकिन जो प्रथम चिड़िया पक्षी जो उड़ने वाली हुई, प्रथम उड़ने वाली पक्षी आर्कियोप्टेरिक्स, इसका नाम था आर्कियोप्टेरिक्स। आर्कियोप्टेरिक्स ये ऐसी सरीसृप है, ऐसी पक्षी है जो उड़ने वाली थी, ये प्रथम पक्षी है आर्कियोप्टेरिक्स। ट्रियासिक काल के अंतिम चरण में टीरोसोरो यानी उड़ने वाले सरीसृप फुदुक फुदुक के शुरू हो गए थे और इनका विकसित रूप है आर्कियोप्टेरिक्स। प्रोटीथीरिया शुरू हो गया था, स्तनधारी यानी बच्चे देने वाले प्रारंभ हो गए थे, लेकिन इसका विकसित रूप है मार्सुपियल मेटाथीरिया। समझ गए? ठीक है। मेसोजोइक एरा में ट्रियासिक काल और जुरासिक काल हो चुका, यानी क्रिटेशियस तक, क्रिटेशियस काल को इसे पर्वत निर्माण की प्रक्रिया का अत्यधिक सक्रिय रूप में जाना जाता है। इसमें राकी का निर्माण, एंडीज का निर्माण और यूरोपीय पर्वत का निर्माण हुआ तथा पनामा कटक का उत्पत्ति प्रारंभ हुआ। अब ये क्या है? आप ये अलास्का है, ये दक्षिण अमेरिका है, ये उत्तरी अमेरिका। और ये जो बेल्ट है, ये बेल्ट, ये ये राकी है और ये जो बेल्ट है ये एंडीज है, ये एंडीज है और यहाँ पे पनामा कटक है, पनामा कटक है। इसकी उत्पत्ति यानी कि जब मैं महाद्वीप और महासागर बताऊंगा, इसके टकराने से कैसे कैसे निर्माण होते हैं उसके बारे में चर्चा। लेकिन जो निर्माण हुआ राकी का, एंडीज का, पनामा कटक का, और ऐसे यहाँ पे यूरोप है, यूरोपीय पर्वत, ये क्रिटेशियस काल के द्वारा उत्पत्ति किया गया। भारत के दक्षिणी पठारी भाग पर ज्वालामुखी क्रिया के द्वारा लावा का जमाव हुआ, जैसे मालवा का पठार, दक्कन का पठार, ऐसे दक्षिण भारत के कई पठारी क्षेत्र हैं जो ज्वालामुखी के लावा के द्वारा उत्पत्ति हुई है, तो उसका भी निर्माण क्रेटेशियस काल में हुआ। यानी पेलियोजोइक और मेसोजोइक आपके कंप्लीट हो गए। अब है सीनोजोइक। सीनोजोइक को तृतीयक युग और पांच भागों में विभाजित किया गया। पांच भागों में इसे विभाजित किया गया और ये आधुनिक के तरफ बढ़ता जा रहा है। पेलियोसीन शक, इयोसीन शक, ओलिगोसीन शक, मियोसीन और प्लियोसीन। ध्यान रखिएगा, पेलियोजोइक अलग है और पेलियोसीन सीनोजोइक के अंतर्गत आता है। तो ये नॉर्थ टू साउथ, ये प्राचीन और ये आधुनिक, जितना मैं बताया हूं इसी फेज में आप याद करते रहिएगा। पेलियोसीन, इयोसीन, ओलिगोसीन, मियोसीन और प्लियोसीन। अब इसे क्रमशः एक एक करके देख लेते हैं। पेलियोसीन शक, पेलियोसीन शक के अंतर्गत अल्पाइन पर्वतीकरण हुआ। अल्पाइन पर्वतीकरण का मतलब यह है, इसे ये पर्वत है और ये ऐसे पर्वत, मतलब पर्वत की जो लड़ी है इसे बनते चली जा रही है ऐसे, तो ऐसे पर्वतों का निर्माण हुआ और अल्पाइन वृक्ष इसी में उगने लगे। जैसे कि पर्वत के ऊपर पर्वत, पर्वत के साइड में पर्वत, जैसे मोड़दार पर्वत ऐसे बनते चले गए, तो इसे अल्पाइन पर्वतीकरण के नाम से जाना जाता है। और जो डायनासोर जुरासिक काल में आया था, वो पैलियोसीन काल में मर गए, समाप्त हो गए, अब नहीं है। यानी डायनासोर आए और चले भी गए। इयोसीन शक जो बृहद हिमालय है, बृहद हिमालय का निर्माण हुआ। अब ध्यान रहे, हमारा हिमालय ऐसे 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 है। पहले बृहद हिमालय है, फिर लघु हिमालय है, फिर मध्य हिमालय है, उसके बाद में शिवालिक है। <coughs> तो जो सबसे पुराना है वो बृहद हिमालय है और सबसे नया जो है वो शिवालिक हिमालय है। तो बृहद हिमालय का निर्माण इयोसीन शक में हुआ और हिंद महासागर और अटलांटिक महासागर का विकास हुआ। कैसे? अब याद आ रहा होगा वही अंगारा लैंड और वही गोंडवाना लैंड। अब ये महाद्वीप ये इधर भाग रहे हैं, यूरोप इधर जा रहा है, अफ्रीका इधर, तो ये अटलांटिक महासागर हुआ। भारत, भारत पहले ऐसे था, अब बढ़ते बढ़ते इधर बढ़ रहा है, तो यहाँ पे हिंद महासागर का निर्माण हुआ। यानी कि जैसे ही पेंजिया का विकास हुआ, विभाजन हुआ गोंडवाना और अंगारा लैंड में, पैंथालासा का विस्तार सिकुड़ने लगा और धीरे धीरे करते हिंद महासागर और अटलांटिक महासागर का विकास हुआ। हाथी, घोड़ा, पाल की जय कन्हैया लाल की, हाथी, घोड़ा, सुअर, इनके पूर्वजों का उद्भव हुआ। यानी जो बड़े बड़े जीव आए ये सब इन्हीं सब के समय में आए और इनके पूर्वज का जो उद्भव हुआ, धीरे धीरे इनका आकार वर्तमान आकार की तरह बनता चला गया। अगला काल है ओली ओलिगोसीन शक, पैलियोसीन, इयोसीन, ओलिगोसीन शक, आल्पस पर्वत का निर्माण हुआ। यूरोप में है आल्पस पर्वत का निर्माण प्रारंभ हुआ। बिल्ली, कुत्ता, भालू, इनके पूर्वजों का जन्म हुआ। देखिए, हाथी, घोड़ा, सुअर के पूर्वजों का जन्म इयोसीन के समय में होता है, लेकिन बिलार, कुकुर, भालू, इनके पूर्वजों का जन्म ओलिगोसीन के समय में होता है। और पुच्छहीन बंदर, अभी तक बंदर था, मान लीजिए बंदर है, इसका पूंछ था, गोड़ बना दीजिए आप, पूंछ था, अब पूंछ नहीं रहेगा। ऐसे बंदर बनेंगे जिनका पूंछ नहीं होगा। ये हमारे पूर्वज हैं, यानी इनका आविर्भाव हुआ, इनका उद्भव हुआ जो मानव के पूर्वज हैं। हम लोगों के पूर्वज बंदरे रहे, धीरे धीरे विकसित हुए। उसके बाद में आता है मियोसीन शक, यहाँ पे लघु हिमालय और मध्य हिमालय का निर्माण हुआ। याद रहे, बृहद हिमालय का निर्माण बृहद हिमालय का निर्माण इयोसीन काल में हुआ और लघु और मध्य हिमालय का निर्माण मियोसीन समय में हुआ और सार्क मछली का विकास हुआ, सार्क मछली विकसित हुई। अगला है प्लियोसीन काल। प्लियोसीन काल में महासागरों का और महाद्वीपों का वर्तमान जो स्वरूप है वो सामने आया और टेथिस सागर जो भारत जब बढ़ता गया, ये भारत का आकार था इसे, और भारत बढ़ता बढ़ता जब यूरेशियाई प्लेट से टकराया तो तब वहाँ पे एक टेथिस सागर हुआ करता था, वो सागर समाप्त हो गया, अवसादों से पट गया और एक उत्तर का विशाल मैदान सामने आया। उसके जमाव से उत्तर का विशाल मैदान बन करके सामने आया और प्लियोसीन समय में सार्क मछली का विनाश हुआ। मानव की उत्पत्ति भी प्लियोसीन समय में हुआ। याद रहे, मानव के पूर्वज ओलिगोसीन काल में आए थे, वहां पे जन्म हुआ चीन बंदर के रूप में, और फिर मानव की उत्पत्ति जैसे हम लोग खड़े हैं ऐसी उत्पत्ति प्लियोसीन काल में हुआ। नियोजोइक महाकल्प, अंतिम महाकल्प नियोजोइक, इसे चतुर्थ युग के रूप में जाना जाता है। इसका विभाजन दो भागों में हुआ, एक हुआ प्लिस्टोसीन शक और दूसरा हुआ हेलोसीन शक। प्लिस्टोसीन शक, इसे हिम चादर का युग कहा जाता है। हिम चादर की उपस्थिति और धीरे धीरे यहाँ से झीलों का निर्माण हुआ, यानी बृहद झील, यूएसए में जो पांच झीलें हैं यूएसए में, और इसी तरह के कई अन्य जगह पे झीलों का निर्माण हुआ। और नॉर्वे के तट पर फियोर्ड तट का निर्माण हुआ। फियोर्ड तट एक बार एग्जाम में भी आया था कि फियोर्ड तट कहाँ पाया जाता है, तो ये नॉर्वे में पाया जाता है। नॉर्वे के तट को फियोर्ड तट के नाम से जाना जाता है। इसका भी विकास प्लीस्टोसीन शक में हुआ था और वर्तमान स्थल का जो स्वरूप है वो सामने आया। जो मानव है, इंसान है, ये अपने जन्म स्थली अफ्रीका महाद्वीप से यूरोप और एशिया के तरफ बढ़ने लगे। देखिए, मानव की उत्पत्ति जो है, मानव का जो विकास हुआ पहली बार, ये अफ्रीका महाद्वीप में हुआ।
और अफ्रीका महाद्वीप से ये यूरोप, एशिया और फिर यूरोप और एशिया से ये अन्य जगह गए। तो मानव ने अपनी जन्मस्थली अफ्रीका से यूरोप और एशिया पहुंचे, उसके बाद में ये अन्य जगह जाते हैं। और अंतिम हेलोसीन शक है, इसे मानव युग कहा जाता है। मानव युग इसलिए जो वर्तमान मानव दिख रहे हैं, जैसे पशुपालन करना, कृषि प्रारंभ करना, ये सब जो व्यवस्थाएं हैं, ये हेलोसीन शक के समय में चला और यही वर्तमान में जारी है, वर्तमान में जारी है। तो दोस्तों, ये रहा हमारा भौतिक विभाजन और भू आकृति के रूप में पृथ्वी के उत्पत्ति के आधार पर मानव के उत्पत्ति तक ला करके वर्तमान के स्वरूप को देखते हुए ये पूरा क्लासिफिकेशन था। और मैं अपने क्लास को यहीं पे समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।